MIUI 12 फाइनली है जो आ चुका है हमारे POCO F1 डिवाइस के लिए जिसे फिलाल में कुछ टाइम से यूज कर रहा हूं तो इस वीडियो के अंदर आपको complete detail मिलने वाला है कि इस MIUI 12 में क्या कुछ देशनी को मिलता है शाल से इसके performance कैसी है तो वीडियो को full and act watch करते रहे ताकि करना है या फिर नहीं करना है तो चलिए शुरू करते हैं कि है कि है कि है कि है लो यूडिवन आइम एमके एंड एडिवर वाचिंग टेक ओफिस और इस वीडियो में हम बात करने माले माले अपडेट के बारे में जो कि हमारे POCO F1 के लिए पोड़ होके आया है जहां पर जहां पर इस पर इस कुछ आप वाटर फ्लो के लूप में देखने को मिलता है कि कितना है जो यह फूल हुआ है कितना नहीं जो भी आपका MI account का नेम रहेगा उसके साथ आपका POCO के डिवाइस का नेम अटाइच हो जाता है आप देख दो मनोज अरोरा पको F1 यहां पर किक पर का आप का इनिमेशन बिल्कुल यह जो चेंज हो गया है जो की MIW-2 पर नेहीं को मिलता है और असपेक्स की होगा आते हैं आप को MIW का virgen security patch Android देखने को मिलता है modal name और वह बाके अफेक्स दिखाई देते हैं स्कूर्टी पैज 2020-2021 का है क्योंकि जो ऐसे पोर्ट किया गया है उसका है जो अभी तक अपडेट नहीं हुआ है इंटर्नल देखनी को मिलता है और बाकियादर स्टेटस वगरा दिखाई देते हैं आएक रात हैं बैक्योर्ट तो यहाँ पर आपको फैक्टरी डिखनी को मिलता है और बाकियादर ओप्संस वगरा सिम के ऑप्संन में काफ़े कमाल का चेंज देखनी को मिलता है जैसे आप प्लान सेट कर सकते हो सिम 1 सिम 2 आप यहाँ पर कॉलिंग के लिए चेंज कर पाऊए डेटा के लिए जो कि पहले ऐसा देखनी को नहीं मिलता था फोरजी द्यूल 4G वगरा तो आपको वर्किंग मिलता है एडवांस के अंदर आपको यहाँ पर मॉइल नेट्रोग वगरा देखनी को मिलते हैं यहाँ पर आपको बड़ा साहिकरें जापको निचे करते हैं यह ड्रोव कर नीचे आ जाता है तिक काफी अच्छा लगा जो क चेंजमेंट यहाँ पर जो किया गया है जो कि अब देखते तो किनेक्टिकन से ऊपर चला गया निचे करते हैं निचे और बीक फॉन के साथ आता है तो यह मुझा चेंज का भी पसंद आया यहाँ पर वही सारे ऑप्शन है बट ईवाई और फॉन और बिल्कुल ही चेंज क करता रहेगा जिसके वज़े से आपको जो डार्क मूट यूज करने में कोई भी प्रसानी नहीं आएगा यानि जिस ट्रेक आपको डार्क मूट के उपर लाइट अप चाहिए लाइट का नाम लेते हैं लाइट गूल हो गई तो लोकेशन चेंज हो गया तो यहाँ पर जो आपको जो डार्क मूट ज्यादा बेकार या ओकवर सा फिल ना हो तो जिस तरह के लाइट निंग रहेगी इन्वार्मेंट में उसी ट्रेकर एजिस्ट करेगा डार्क मूट को तो काफी कमाल का ऑप्सन है जो यहाँ पर दिया गया है फिलाली से हम आफ कर देते हैं बैक यो स्टेटस बार का ऑप्सन है जो एड नहीं हुआ है इंप्लिमेंट नहीं किया गया है बट यहाँ पर नोट्यूकिशन है जो एक्टिव कर दिया गया है जो कि डियूल लॉज के रूप में दिखाई देता है तो मिद करते हैं कि जो निक्स्ट पोड आएगा उसमें जो डिय हैं तो अगर आप देखते हैं तो चेंज कर दिये गए हैं जो कि देखने में काफी जड़ा अच्छा लगता है वीडियो इनकमिंग कॉल के लिए आप सेट कर सकते हैं यहां से यह उप्सन आपके लिए जो वर्किंग देखने को मिल जाता है साउंड इफेक्ट में एक जो कि युवाई में मुझे काफी जाए जो कमाल का लगा वह एप दोर मिलता है इंड़ाटन का पूर ने बार पिल्स देखने को मिल जाता है जो कि कुछ इस तरीके से चेंज होता है जो कि काफी परफेक्टली काम करता है वह एप आपको थीम इस्टूर मिलता है जहां पर आपको दो और भाई डिफ़ल थीम देखने को मिल जाते हैं जो कि एक क्लासिक है जो कि फिलाल में अवी करंट यूज कर रहा हूं और दूसरा आपको देखने को मिल जाता है इसका है जो लिमिटलेस बागे तो जो दिखाई दे रहे है इसके ऊपर मैंने एक डिडिकेटीट वीडियो भी दे दिया है तो आप उस वीडियो को वाच कर लेना तो बस बाइडिफर्ट आपको दो ही थीमें जो नजर आते हैं जो कि लिमिटलेस और क्लासिक के हैं उसके साथ साथ आपको बहुत सारे वाल्पेपर देखने को मिल जाते हैं जो कि आपको बिल्कुली 3D इस चानल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन को और नोटिवेशन को इनवल कर लें ताकि हर टेक्नोलोजी से रेलेटेट वीडियो आपको जो मिलता रहा है और यहां पर मैंने आपको रड़ेटे जो एमाई वाटियो के सारे फीचर्स को एक्स्पें किया है फ्लैस कैसे करना है वह मैंने आपको यहां बता गूगल प्लेट अपर बता दिया है और अगर आप टेकनीज में इंट्रीक्ट रखते हो तो आपको इवरी इवनिंग टेकनीजी के एपिसोड टेकनीजी को मिलेंगे जहां पर बहुत सारे अपका में डिटेल से जो मिलता र प्रणूर्ड कर पाओगे अब आगे बढ़ते हैं यहां पर आते हैं तो आप जो फी ऑप्सन यहां पर इनेबर लगता है पासवर्ट, फिंगरपिंट, फिर्स अनलोग वह कुछ इस तरके से ब्लूर हो जाता है यहांने ब्लू हो जाता है जो कि दिखने में काफी ज़या और आप कफ यहां पर यहां प्रफिंट करते हो तो कुछ इस तरके से ओपिन होता है और यहां फिलाल पॉप आप जो विन्डव आता है वह आप को मिल रहा है कुछ इस तरी की से यह जासा कि जो पाप आप biz Wine Oprah ऊपा निग्हां की और से और है और इछ से जोन पैनल देखने को मिलेगा। इंडर से आपको जो QS पैनल देखने को मिलेगा। जहां पर brightness आप कंट्रोल कर सकते हो। इससे अगर आप एटिट करना चाहते हो। तो कुछ इस तरीक का आपको पर दिखने को मिल जाते हैं जो कि आप इड़ कर सकते हो वह पर आप प्रेसेंट के पैनल पर जाते हो तब एक नया ओप्षन दिखाई देता है फ्लोटिंग विंडो का जिस पर टैप करने के बात वह सारे अप्लिकेशन नजर आएंगे जो कि फ्लोटिंग विंडो कर रूप में जो काम करेंगे जैसे कि बाकिया तब चीज या फिकामरा पगड़ा था आप नजरे को फ्लोटिंग विंडो के रूप में इस तरह से रले सकते हो और मूव कर सकते हो हर जगा जो इस तरह कर रहा है पिछे का जो लूप हे वह चेंज आपको दिखाई दे रहा है और आप इस से रिमूब करना है जो कुछ इस तरह से लाके और ऊपर के और शेक देना है तो यह आपका जो विंडो हट जाएगा तो भाई काफी कमार कि इंट्रेसिंग है जो पॉपप वाला जो ऑप्शन एड़ किया गया है इसमें और भी जाड़ा इंप्रूमिंट कर दिया गया है ताकि आपका कोई भी थर्ड पार्टी एप बिडाउट आपके पर्मिशन के डेटा को जो लीक न कर सके और बैट्री का यूई बिल्कुल ही चेंज है यहाँ पर आपको पावर से दिखनी को मिलता है कुछ इस तरीके से अन करते कलर्ट चेंज हो जाता है और अल्ट्रा बैट्री सेविंग तो आपको पता है किस तरीके से काम करता है और इत्मेट्रिक टास्क मुनेजर और यहाँ पर पावर से डिविल वगरव भी मैंना आपको जो सो किया है बट्र बैट्री का यूई और सेक्यूर्टी का यहाँ आप मुझे काफी कमाल का लगा यहाँ पर मैंनेज अप में भी आपको दिखाए देता है कि कौनको से अप्लिकेशन क्या क्या परमीशन है जो एक्सेस कर रखे हैं वहाँ पर बैट्री के बाद आते हैं एप्स के अंदर टाइप्स लोक अगरा जो सब कुछ सेम है इ आप अगर आप इसे अगर बटन रखना चाहते हो तो चोटी से कम यहाँ पर बटन के वह कुछ जा दें तो असमॉल कर दिया गया है आप देखते तो कितना स्मॉल है यहाँ पर दिखाई दे रहा है बट मुझे सही लगा अगर आदत पड़ देगे तो काफी अच्छा रहे तो इंडिया लेंग्वेज युनाटे स्टेट रहे एक्ट्रा एड कर दिये गया है जबकि यह सिर्फ चाइना के ओफिस्यल रोम पर देखने को मिलते हैं लेंग्वेज बट यहाँ पर दो तीन नए लेंग्वेज आपको दिखाए गए हैं ताकि आप अपने जो कि HN ने एड किया है यहाँ पर आपका Gcam परफेक्ट काम करता है तो मैंने कुछ पॉट्रेट वगरा क्लिक किया है तो यह कोई भी इसोज मुझे से रिगार्डिंग देखने को नहीं मिलता है और हम यहाँ पर 4K के 60fps तक दियाते हैं तो भी यहाँ पर सपोर्ट मिलता ह है जो कि आप यहाँ पर यूज कर सकते हो हमाँ जो मुझे पर लिया रहे बिल्कुली अपडेटेटर मिलता है जिसके आपको देखने को मिल जाता है बैगराउं यूट्यूब को प्ले करने का फीचर जो कि मैंने इसके पर एक टेडिकेटेड वीडियो वीडियो दिया था वहें पर theme manager भी हमारा fully fixed है तो को भी आपको region type problem देखने को नहीं मिलेगा और UI change कर दिया गया है जहाँ पर save in theme 1 wallpaper, dynamic 0 है, ringtone 55 है और font 1 देखने को मिलता है theme के option पर आते हैं यहाँ पर आपको boot menu और बागे boot audio का option दिखाई नहीं देता है में भी मैंने region change के है जिसे वसे दिखने को मिल रहा है आपको set सही दिखी हो आप यहाँ पर दिख सकते हो फोटो, album और यहाँ पर memories वगड़ा बिल्कुल जो bold icon दिखाई देते हैं और बिल्कुल लेटेस्ट आपको दिखने को मिल जाता है जहां से आप इसे आप को hide वगड दिखाई देता है तो कई कभी आप वेडर रियूज कर लो आपको दिखत नहीं आता है जिसे तो कुछ इस तरीके से इसो करेगा तो finishing काफी अच्छा खासा है जो देखने को मिल जाते है आपको अपने वेडर के अंदर यहाँ पर वही सारे चीज़ है जहां में से चाहिना क बहुत सारे application जो extra थे जो कि unusual थे उसे जो remove कर दिया गया है जो कि मुझे सही लगा skin on timing बिल्कुल latest और updated आपको देखने को मिल जाता है जहां पर focus mode बगएरा और plus का भी time देखने को मिलता है जहां पर 20 से 180 का आप है जो time set कर सकते हो तो यह भी आपको जो काफी interesting और improvement के साथ मिलता है हमाँ जो second space है इसका EY जो बिल्कुली बदल दिया गया है जो कि कुछ इस तरी किसे look में दिखाई देता है जो कि सही है यहाँ पर toolbox जो कि मैंने आपको सो किया था वो ही आपको मिलता है game review सही है वहें पर floating window का पर option मिलता है जहाँ आपर demo group में देर खा कि किस तरी किसे इसे यूज करना है अब आते हैं इसके अंटू के score के उपर जो कि मुझे ठीक ठाक लगा बट अगर आप PUBG प्ले करने वाले हो तो आपको PUBG जैसा performance देखने को नहीं मिलने वाला है तो total score 310318 का है जो है normal use के लिए बट gaming के लिए नहीं by default आपको यह routine मिल जाता है बट यहाँ पर net नहीं रहता है बट उमीड करते हैं निश्टाइम यह पास हो जाएगा तो यहाँ पर net security की problem आए कि आप banking के अब बगर यह यूज नहीं कर पाऊगे तो यहाँ पर मैंने आपको complete details दे दिया इसके बारे में कि क्या कुछ कैसे और किस तरह की से मिल जाता है और आपको वीडि कर पाऊ कि आप कोई से यूज करना चाहिए या फिर नहीं अभी फिला डिस्क्यूशन मेंना है जो disabled है क्योंकि यहाँ पर YouTube को से कुछ बग चल रहे हैं तो मैं नहीं चाहता कि free fund में बिना किसी problem किये हुए गलती किये हुए मेरा account delete हो जाए जिसके वैसे अगर आपको कोई questions अगरे करना है आपको टेलीग्राम पर जॉइन होना होगा या फिर इंस्टाग्राम पर पीम कर सकते हो या फिर आप ट्विटर पर भी मैसेज कर सकते हो तो आज के लिए इतना ही गाज मिलते हैं इस रूडियो में तब तक के लिए बाबाई जाए बाद के लिए इस रजडियो में तब तक के लिए लिए जिए